नमस्कार, मैं जहांगीर आलम, आप देख रहे हैं Coalfield Mirror, हर पल आपके साथ।
क्या नाम हुआ आपका?
प्रीति महतो।
अभी आप किस क्लास में पढ़ती हो?
फिलहाल बीकॉम कंप्लीट है, अभी रेलवे का तैयारी कर रहे हैं।
बीकेम बीकॉम आपने कहाँ से कंप्लीट किया था?
केजीएम कॉलेज से।
ऑनर्स था।
हाँ, अकाउंट्स ऑनर्स।
क्या तैयारी कर रहे हो अभी आप कंपटीशन के लिए?
अभी रेलवे का प्रिपरेशन कर रहे हैं, एनटीपीसी का।
कितने भाई बहन हो आप लोग?
दो सिस्टर हैं।
अच्छा, क्या नाम है सिस्टर का?
काजल कुमारी महतो।
और आपके पिताजी का क्या नाम है?
श्री राजेंद्र कुमार महतो।
और मम्मी का?
रेखा देवी।
आपने अपनी प्राइमरी की एजुकेशन तालीम कहाँ से स्टार्ट की थी?
National public school.
National public से।
हाँ।
और जिस वक्त अभी जी आप जो यहाँ तक आए हो, आप तो ग्रेजुएशन कर लिए हैं, यहाँ तक आने में किसका अहम रोल था?
मम्मी और पापा का।
कैसा रोल था? क्या क्या सपोर्ट मिला इन लोगों का?
हाँ, मतलब फिर फाइनेंशियल हो या फिर फ्रीडम हो या फिर हम लोग को कहाँ पढ़ना है क्या पढ़ना है, एवरीथिंग पापा मम्मी का ही डिसाइड किया हुआ है।
हम लोग रेल पार में है, रेल पार में कहा जा रहा है कि टीचर सब सब्जेक्ट के अवेलेबल नहीं है। आप जब पढ़ रहे थे तो ट्यूशन वगैरह कहाँ से ले रहे थे?
सब ट्यूशन के लिए हमको आसनसोल जाना पड़ता था, आसनसोल हाटन रोड बुदा एरिया में।
और फ्यूचर में क्या बनना चाहती हो तो?
फ्यूचर में ऐसे जॉब के लिए तो रेलवे है, और बाकी फिर ये पोएट में इसमें कभी कभी टाइप वन टाइप इसमें लेखक लिखना चाहते हैं कुछ हम, कब कोई भी पोएम वगैरह।
हम लोग देख रहे हैं कि आप अपनी मम्मी से बहुत इंस्पायर हो, मम्मी के लिए कुछ लिखी हो?
हाँ, लिखे हैं, अपनी मम्मी के लिए लिखे हैं।
तो
ठीक। तकलीफ बहुत है ज़िंदगी में तेरी, पर तुमने हर वक्त अपना फ़र्ज़ निभाया, हर ख्वाहिशों को पूरा की तुमने, पर कभी अपना दर्द हमें नहीं बताया। ज़िंदगी जीने का तरीका तुमसे ही सीखा हमने, पर शायद तुम्हारी तकलीफ़ को पढ़ पाएँ आज तक हमें उतना नहीं आया। नौ महीने पेट में रखा, जन्म दिया तुमने मुझे, यूं हर दिन घर का काम करके एक दिन भी तुमने आराम नहीं पाया। अब तेरे लिए मैं क्या लिखूं, शायद ऐसा कोई कलम ही ना भगवान ने बनाया।
इम्प्रूवमेंट करती है या बेटी अगर अपने मंजिल को पाने में कामयाब होती है तो उसके पीछे फादर का बहुत हाथ होता है। आप अपने पिताजी के बारे में कुछ बताओ।
जी। सर, मम्मी तो हम लोग का नॉर्मली घर में बताती है ये जो करती है, पर हम लोग जहाँ पढ़े उसके लिए कहाँ पढ़ना चाहिए, का कितना खर्च हो, ये सब चीज़ सारा तो पापा ही डिसाइड करते हैं। सारा कि सारा जितना भी एजुकेशन में पैसा खर्च होता है सब पापा डिसाइड करते हैं। हम लोग कहाँ जाना है नहीं जाना है, हम लोग का अब बाहर का जनरेशन को देख के हम लोग का मतलब क्या है, जिस एरिया में है हमें वहाँ लड़की लोग को थोड़ा प्रॉब्लम होता है, पर रात में हो या दिन में हो हर टाइम पापा ही हम लोग का सपोर्ट करते हैं पढ़ाई।
पूरा फेथ करते हैं आप लोग को।
हाँ।
अच्छा, आपकी ज़िंदगी में ऐसा कभी लगा कि कहा गया हो कि नहीं बेटियां हैं, इनको पढ़ा के क्या करोगे, इनका तो मुकद्दर में वही है, चूल्हा है चौकी है?
हाँ, बहुत बार लगा, पर मम्मी पापा कहते हैं तुम अपना पढ़ाई करो, वो सब छोड़ो, वो बोलने वाला को बोलने दो, उसका काम ही है बोलना।
अच्छा, अभी आपने कहा कि आप पटना में कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, मैंने कैसा लग रहा है वहाँ पर जब आप तैयारी कर रहे हैं तो?
हाँ। वहाँ पे वहाँ पे प्रिंस सर के पास करते हैं ओरिकल सेंटर में, तो वहाँ सर का सपोर्ट बहुत अच्छा है और वहाँ इतना स्टूडेंट है, हज़ार स्टूडेंट के बीच कंपटीशन करते हैं, अच्छा ही है।
आप रहते हो आसनसोल में, पटना में जाके क्यों तैयारी कर रहे हो?
क्योंकि रेलवे के लिए आई थिंक पटना बेस्ट है। पापा डिसाइड किए थे कि वहीं जाके पढ़े, वहीं जाके पढ़े।
आप लिखते हो, हम लोगों ने देखा कि आपकी कविताएं अब छप भी रही है, लिखने का इंस्पायरेशन कहाँ से मिला आपको?
जी। सर थोड़ा बहुत शायरी वगैरह हम लिखते थे ग्रेजुएशन में, जब कॉलेज में लाइफ में थे तभी से, पर कुछ दिन बाद से लग रहा कि नहीं, जब हम लिखते ही हैं तो इसी को कोई अच्छा सा जैसे कोई पोएम वगैरह या कुछ ऐसा करे जो मतलब मेरा कविता पढ़ के किसी कोई कुछ सीख जाए, इसलिए हम पोएम लिखना शुरू किए।
हम लोगों ने एक दौर देखा है जब बेटियों घर से बाहर निकलने नहीं दिया जाता था, लेकिन अब जो बेटियां हैं माँ उस पर भरोसा कर रही है और बेटियां भी अब पढ़ रही है। क्या लगता है आपको?
जनरेशन में शिक्षा को लेकर इतना फैम पेरेंट्स वगैरह इतना जागरूक हो चुके हैं, उनको पता है कि शिक्षा भी बहुत ज़्यादा कंपलसरी है। और रहा बात बेटी का विश्वास का, तो चाहे बेटी पढ़ लिख के हो या फिर अनलिटरेट हो, पर वो हर टाइम अपना मम्मी पापा का ही हेल्प करती है। वो ऐसा नहीं है कि मम्मी पापा से झगड़ा करके वो साइड हो जाए या कुछ हो, उससे जितना पॉसिबल होता है वो अपना फैमिली को देखती ही है।
अच्छा, अभी तो आप, आपकी एजुकेशन आसनसोल से हुई है, क्या लगता है आसनसोल में और कुछ एजुकेशन में इम्प्रूवमेंट होना चाहिए और अच्छे अच्छे टीचर आना चाहिए यहाँ?
जी। सर आई थिंक अभी सब ठीक ही है, थोड़ा सा इधर का कंडीशन ख़राब है क्योंकि और जो कुछ स्कूल प्राइमरी वगैरह में वहाँ टीचर का थोड़ा सा कमी है, तो वो तो प्रशासन पे हो रहा बात, बहुत सारा सुधार भी गया, पहले से बहुत ज़्यादा अच्छा हुआ है इधर।
अभी हम लोगों ने देखा कि आप पटना में जाके कॉम्पिटिटिव का तैयारी कर रहे हैं, अगर ये आसनसोल में मिलता तो आप आसनसोल में करते हैं, तो ये आसनसोल में क्यों नहीं हो पा रहा?
आसनसोल में भी है पर यहाँ ज़्यादा खर्च है और वहाँ पे फैमिली है, और यहाँ पे है कि पटना के इतना यहाँ पे सारा टीचर अवेलेबल नहीं है, उतना बुक्स वगैरह सब यहाँ अवेलेबल नहीं है जितना पटना में है।
एक स्टूडेंट जब आगे बढ़ती है तो पेरेंट के साथ साथ टीचर का भी अहम रोल होता है। आपकी ज़िंदगी में ऐसा कोई टीचर है जो लगता है कि आपको आगे बढ़ाने में उसका बहुत अहम रोल था?
जी सर, शंकर सर है, बालबोधन स्कूल के कॉमर्स के टीचर हैं। वो हम लोग को बहुत सपोर्ट करते हैं, वो मतलब हर टाइम बताने की कोशिश करते हैं कि जो आपको करने का इच्छा उसको पूरे मन से करो, तभी आप सक्सेस होइएगा।
इन दिनों हम लोग देख रहे हैं कि जो बच्चियाँ एजुकेटेड होना चाह रही, जो पढ़ना चाह रही है, उनके साथ छेड़छाड़ का भी एक मामला आ रहा और उसकी वजह कर उनकी एजुकेशन को ड्रॉप कर दिया जाता है, तो क्या लगता है क्यों हो रहा?
सर, इसका मेनली कारण तो वो मतलब जो पर्सन ये सब कर रहा उसका ले मतलब वो उतना शिक्षित नहीं है या उसका संस्कार सही नहीं है, फिर कभी कभी उसका संगति के कारण वो ये सब गलत करता है। तो हम लोग को चाहिए कि पहले अगर जिसके साथ जो गलत हो रहा वो अपना पेरेंट्स से सारा चीज़ शेयर करे। सरकार इतना छूट लड़की लोग को दे रहा, प्रशासन को प्रशासन से कांटेक्ट करे। फिर जो आपको स्टार्टिंग में ही अगर हल्का सा फील होता है तो आप उसको एक्शन लो। ऐसा नहीं कि पहला बार में चुप रह गए। हम लोग का पहला चुप्पी ही उसको बहुत सारा उसको साहस देता है दूसरा कदम बढ़ाने के लिए।
और जो लड़के ये सब काम करते हैं उसके लिए क्या कहोगे? तो वो तो अपना ज़िंदगी भी नहीं बना पा रहा, दूसरे की ज़िंदगी बर्बाद करते, क्या मिलता उसको?
पहले तो अपना आदमी कुछ भी, पहले को तो किसी भी लड़की को पहले अपना कैरियर देखना चाहिए, क्योंकि अगर आप अगर ये सब करके अगर आप करियर बर्बाद कर रहे हो तो फिर आप ही का लाइफ चौपट है, कोई आपको देखने नहीं जाएगा। और प्लस जो आपके मम्मी पापा का नाम उठता है वो इतना बदनाम होता है, वो भी वो सब चीज़ अपने गलती से ये नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो आपको जन्म दिया, इतना बड़ा किया, आपको पाला पोसा, अगर आपके कारण उसका इज्जत बर्बाद हो रहा तो गलती आपका है, आप खुद भी बर्बाद हो रहे हो साथ में अपना फैमिली को भी ले डूबे रहे हो।
आप तो खुशकिस्मत हो कि आपके पेरेंट्स इतने अच्छे मिले, आप पे फेथ कर रहे हैं, लेकिन हम लोग देख रहे हैं कि बहुत सारी बच्चियाँ हैं जो पढ़ना चाह रही, लेकिन उनके पेरेंट्स उनको परमिशन नहीं दे रहे पढ़ने के लिए। वैसे माँ बाप के लिए क्या कहोगे?
देखिए, आप अपनी सोच की वजह से किसी का लाइफ आपको नहीं बर्बाद करना चाहिए। आप एक बार उसको ट्राई तो करने दीजिए, एक बार उसको ट्रस्ट कीजिए उसके ऊपर कि वो कुछ कर सकती है, थोड़ा सा उसको सहारा दीजिए। आई थिंक आपका थोड़ा सा सोच उसका लाइफ चेंज कर सकता है।
आपने हमारी टीम से बात की, हम लोग को अच्छा लगा और हम हमारी विषय कि आप ज़िंदगी में और इम्प्रूवमेंट करके अपने माँ बाप का नाम को रोशन करें। आखिर में मैं ये चाहूँगा कि आप कुछ आपकी जो थॉट है वो दर्शकों के लिए छोड़ते हुए चले जाएं।
जी, आजकल का मानवता इतना गिर गया है कि कोई भी इंसान जानवर को बहुत ईज़िली ढंग से मार देते हैं, अपना अप किसी को खेल खेल के मार देते हैं, किसी को थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है तो उसको मार देते हैं। आज अभी कुछ दिन पहले ही हथनी का केस आया जिसमें वो हथनी गर्भवती थी, फिर भी उसको अनारस में पटाखा दे के खिला दिया है, जिससे वो भी मर गई, प्लस उसका जो पेट में बच्चा था उसका भी डेथ हो गया। इसी विषय में एक हम कविता लिखे हैं जिसका शीर्षक है बेजुबान, वो आपके सामने पेश कर रही हूँ। युग बिना गलती का उसे सताया ना होता, दुनिया देखने से पह, देखने से पहले तुम काश उसकी दुनिया मिटाया ना होता। क्या बिगड़ जाता तेरा ए खुदगर्ज इंसान, तुम बेजुबान को काश बिना गलती का तड़पाया ना होता। ए बेजुबान की तकलीफ क्या होती है तुम्हें भी पता चलता, अगर खुदा तुम्हें जुबान वाला इंसान बनाया ना होता। उसकी भी खुशहाल दुनिया होती अगर तुमने उसे जहर खिलाया ना होता। प्यार वो भी तुमसे जताते अगर तुमने उसे मार गिराया ना होता। ऐ खुदा कुछ गलती तेरी भी है, काश तुम उसे उस जानवर को बेजुबान और हमें इंसान बनाया ना होता।
राजेंद्र कुमार महतो चंदवारी में।
आप कहाँ रहते हो? आज आपकी बेटी ग्रेजुएशन करने के बाद कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रही है, कैसा लग रहा है आपको?
बहुत बहुत अच्छा लग रहा है सर।
आपने सोचा था कि कभी ये दिन देखना पड़ेगा?
जी नहीं।
स्टार्टिंग में कुछ प्रॉब्लम था जब इन लोगों को पढ़ा रहे थे तो?
नहीं सर ऐसा कोई प्रॉब्लम तो नहीं था। मेरा इच्छा था बचपन से मेरे बच्चा लोग पढ़े।
ये सोच कहाँ से आपके पास आया कि बच्चा लोग भी पढ़े?
दुनिया को देख कर सर
क्या देखे दुनिया को?
कि बिना पढ़ाई लिखाई कुछ दुनिया में होने वाला नहीं है।
हम्म।
जब तक
आपका व्यवसाय क्या है?
हाँ व्यवसाय सर केटर फ़ूड का।
और अब जो बच्ची पढ़ रही है, नाम भी कमा रही है, आपको इज्जत भी मिल रहा है, शोहरत भी मिल रहा, तो कैसा महसूस हो रहा?
बहुत गर्व महसूस हो रहा।
क्या नाम हुआ आपका?
रेखा देवी।
अच्छा, आपका अपना मकान कहाँ है?
अपना मकान तो आसनसोल है।
अच्छा, शादी आपका आसनसोल में हुआ था?
आप नहीं, शादी मेरा गाँव में हुआ, जिला जमुई में।
अच्छा।
मायके ससुरा वहीं है और यहाँ हम लोग बहुत दिन से रहते हैं।
हम्म। आज आपकी बेटी पढ़ रही है, कैसा लग रहा है आपको?
बहुत अच्छा लग रहा है सर।
कभी किसी ने कहा कि बेटी को पढ़ा के क्या करोगे?
कहने वाला तो बहुत कुछ कहता है, मगर सोचना तो अपना है कि जो
क्या कठिनाई आई पढ़ाने में? परेशानी?
परेशानी तो पहले कुछ नहीं था सर, अभी कुछ है, कुछ समय का दोष है, दुनिया देख रहा वो भी है, मगर हमको सोचना है बेटी बेटी कहने से क्या होता है, हम अपना बेटी के कभी नहीं सोचे कि बेटी है, हम अपना बेटे जैसे पढ़ा रहे हैं।
नहीं, बेटियां भी आजकल नाम रोशन कर रही है, बल्कि बेटा से भी ज़्यादा नाम रोशन कर रही है। तो इन लोग का अभी हम लोग देखते हैं फ्यूचर में इन लोग से कितने उम्मीद है आपका?
पर हम लोग को बहुत उम्मीद है, अच्छा कर रही है और अच्छा करेगी।
आप तो माँ हैं, लेकिन बहुत सारे माँ को हम लोगों ने देखा कि अपनी बेटी को पढ़ने की फ्रीडम नहीं दे रही, परमिशन नहीं दे रही, उस माँ को क्या कहोगे?
नहीं सर, हम लोग तो पढ़े लिखे जो नहीं है, जिसको क्या हो रहा नहीं पढ़ रहा वो क्या हो रहा, हम लोग सोच रहे हम लोग से अच्छा रहे, अच्छा पढ़े, पढ़ के अच्छा बने, इसलिए हम लोग कोई दिक्कत आता है तो पढ़ने में पाछे नहीं लोग का करते हैं।
कुमारी महतो
आप अभी क्या कर रही हो?
बीकॉम अकाउंटेंसी ऑनर्स में स्टडी।
आपने कॉमर्स ही क्यों चुना?
कॉमर्स इसलिए क्योंकि पता नहीं बट बहुत इंटरेस्ट है कॉमर्स में, बहुत इंटरेस्टिंग लाइन है। हम लोग जो टेंथ तक पढ़ते हुए आए आए हैं उससे थोड़ा अलग है, इसीलिए।
फ्यूचर में क्या बनना चाहती हो?
फ्यूचर में यूपीएससी का तैयारी करना चाहते हैं और अपने फैमिली को बेटर लाइफ देना चाहते हैं।
अभी आपने अपनी दीदी की कविता को सुना, कैसा लगा उनकी कविता को सुनकर?
बहुत अच्छा लगा कि मतलब इतना कम समय में इतना ज़्यादा मतलब वो सोच रही हैं, लिख रही हैं, इससे किसी को अच्छा नॉलेज मिल रहा है, इससे बड़ी बात क्या हो सकती है।
तो दीदी से क्या सीखने मिलता है आपको?
दीदी बहुत सपोर्ट करती है। हम देखें कि उनका मतलब ख़राब से ख़राब सिचुएशन में भी वो कभी भी डगमगा नहीं रही है और हमको भी हमेशा सपोर्ट करते आई है कि आगे बढ़ना है, रुकना नहीं है, चाहे कुछ भी प्रॉब्लम क्यों ना हो।
इंस्पायर उनसे होती हो।
हम्म बिल्कुल।
और अपने पिताजी के लिए क्या कहना चाहोगे?
पापा पापा के बारे में क्या कहें मतलब आज हम लोग जो भी है पापा के कारण है। बहुत सारा प्रॉब्लम आया, ऐसा बात नहीं है, फिर भी पापा सपोर्ट किए, हम लोगों को अच्छे से समझे, हर, हम लोग का हर एक परेशानी को सॉल्व किया। आज हम लोग मतलब पापा हम लोग से इतना घुल मिल चुके हैं कि हर एक चीज़ से शेयर आराम से कर सकते हैं, घबराते नहीं हैं कि पापा क्या सोचेंगे हम लोग के बारे में, क्योंकि ये बात हम लोग को अच्छे से पता है कि पापा हम लोग को सपोर्ट करेंगे, हम लोगों को समझेंगे।
अच्छा और मम्मी के बारे में क्या कहोगे तुम?
मम्मी मम्मी एक हम लोग का फैमिली गांव से है, मम्मी अनएडुकेटेड है, फिर भी हम लोग को पूरा सपोर्ट करती है पढ़ने में। बचपन से लेके आज तक बहुत सपोर्ट मिला है हम लोगों को। जितना मेरा फैमिली में जितना कोई किसी को सपोर्ट नहीं कर रहा, फिर भी मेरी मम्मी बहुत सपोर्ट कर रही है हम लोग को और आगे भी करेगी, ये उम्मीद है।
वर्तमान युवा लड़कियों को क्या मैसेज देना चाहेंगे आप?
मैं सब लड़की को यही कहना चाहूँगी जो आजकल जो अपने लाइफ बर्बाद कर रहे हैं टेम्प्रोरी हैप्पीनेस के लिए, वो पढ़ाई पे ध्यान दें, अपना पेरेंट्स के लिए कुछ करें, जो उनको बचपन से इतना प्रॉब्लम से उनको पढ़ा रहे हैं, उनके लिए कुछ बेटर एक फ्यूचर दे।
आपकी जो फैमिली वो एजुकेटेड फैमिली है। हम लोग की भी आप लोग के साथ है कि आप इसी तरह ज़िंदगी में और इम्प्रूवमेंट करो और अपने country का नाम रोशन करो। आपने हम लोगों से बात किया, उसके लिए बहुत बहुत thank you.
Thank you.